मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।
हमारा फर्स्ट वर्ड है आई। आई का मतलब होता है मैं। वी, वी का मतलब है हम या फिर हम लोग। नेक्स्ट है यू। यू का मतलब है तुम, तुम लोग या फिर आप। दे, दे का मतलब होता है वे या फिर वे लोग। नेक्स्ट है ही। ही का मतलब होता है वह। यह मेल के लिए यूज़ किया जाता है, यानी कि पुल्लिंग के लिए। शी, शी का मतलब भी वह होता है, लेकिन ये स्त्रियों के लिए, फीमेल के लिए प्रयोग किया जाता है। इट, इट का मतलब होता है यह। ये नॉन लिविंग और एनिमल्स के लिए यूज़ किया जाता है। इट। आर, आर का मतलब होता है हमारा या फिर हमारी। योर, योर का मतलब होता है आपका या फिर तुम्हारा। देयर, देयर का मतलब होता है उनका या फिर उन लोगों का। हिज, हिज का मतलब है उसका या फिर उसकी। ये मेल के लिए यूज़ किया जाता है। हर, हर का मतलब भी होता है उसका या फिर उसकी, लेकिन ये फीमेल के लिए यूज़ किया जाता है। हर। इट्स, इट्स का मतलब है इसका या फिर इसकी। इट्स नॉन लिविंग या फिर एनिमल्स के लिए यूज़ किया जाता है। अस, अस का मतलब है हमें। मी, मी का मतलब है मुझे। देम, देम का मतलब है उन्हें। हिम, हिम का मतलब होता है उसे। ये मेल के लिए यूज़ होता है। हर, हर का मतलब है उसे। ये फीमेल के लिए यूज़ होता है। व्हाट, व्हाट का मतलब है क्या। हु, हु का मतलब होता है कौन। विच, विच का मतलब है कौन सा। वाई, वाई का मतलब होता है क्यों। व्हेन, व्हेन का मतलब है कब। हाउ, हाउ का मतलब है कैसे। हुज, हुज का मतलब होता है किसका। होम, होम का मतलब होता है किसे। वेयर, वेयर का मतलब है कहाँ। व्हाट फॉर, इसका मतलब है किस लिए। व्हाट फॉर, किस लिए। नेक्स्ट है व्हाट एवर। व्हाट एवर का मतलब होता है जो भी। व्हेन एवर, व्हेन एवर का मतलब है जब भी।
फ्रॉम वेयर, इसका मतलब है कहाँ से। विद होम, विद होम का मतलब है किसके साथ। एट व्हाट टाइम, इसका मतलब है किस समय। हाउ मच, हाउ मच का मतलब है कितना। ये क्वांटिटी की बात की गई है, कितना। हाउ मेनी टाइम्स, इसका मतलब है कितनी बार। यहाँ पे नंबर्स की बात की गई है कि हम उसे काउंट कर सकते हैं, वो काउंटेबल थिंग है। हाउ लॉन्ग, हाउ लॉन्ग का मतलब है कम से, टाइम ड्यूरेशन की बात हुई है इसमें। दिस, दिस का मतलब होता है यह। दैट, दैट का मतलब है वह। दीज, दीज का मतलब है ये। दोज, दोज का मतलब है वे। एनीवन, एनीवन का मतलब है कोई भी। नो वन, नो वन का मतलब है कोई नहीं। एवरीवन, एवरीवन का मतलब है हर कोई। एवरीथिंग, एवरीथिंग का मतलब है सब कुछ। नथिंग, नथिंग का मतलब है कुछ भी नहीं। सम, सम का मतलब है कुछ। ऑल, ऑल का मतलब है सब। ऑलवेज, ऑलवेज मीन्स हमेशा। नेवर, नेवर का मतलब है कभी नहीं। समटाइम्स, समटाइम्स का मतलब होता है कभी कभी। ऑफन, ऑफन का मतलब है अक्सर। फोर, फोर का मतलब है के लिए। विद, विद का मतलब है के साथ। टुवर्ड्स, टुवर्ड्स का मतलब है की ओर। इनसाइड, इनसाइड का मतलब है अंदर। आउटसाइड, आउटसाइड मीन्स बाहर। स्टेयर्स, स्टेयर्स का मतलब होता है सीढ़ियाँ। डोर, डोर मीन्स दरवाज़ा। विंडो, विंडो का मतलब है खिड़की। टेबल, टेबल है मेज़। अलमीरा, अलमीरा का मतलब होता है अलमारी। किचन, किचन का मतलब है रसोई। सो, सो का मतलब है इसीलिए। दैट्स वाई, दैट्स वाई का भी मतलब होता है इसीलिए।
बिकॉज़, बिकॉज़ का मतलब होता है क्योंकि। बट, बट का मतलब होता है लेकिन। अबाउट, अबाउट का मतलब होता है के बारे में। देन, देन मीन्स फिर। मैनी, मैनी यहाँ काउंटेबल थिंग्स के लिए यूज़ होता है, अनेक। हेयर, हेयर का मतलब होता है यहाँ। देयर, देयर का मतलब होता है वहाँ। एवरीवेयर, इसका मतलब है हर जगह। नोवेयर, नोवेयर का मतलब है कहीं भी नहीं, भाई किसी भी जगह पे नहीं है वो। मोर, मोर का मतलब है ज़्यादा। लेस, लेस मीन्स कम। बिफोर, बिफोर का मतलब होता है पहले। आफ्टर, आफ्टर का मतलब है बाद में। ओनली, ओनली का मतलब है केवल। टुडे, टुडे मीन्स आज। टुनाइट, टुनाइट का मतलब होता है आज रात। यस्टरडे, यस्टरडे का मतलब है कल, जो कल बीत चुका है, बीता हुआ कल। टुमारो, टुमारो का मतलब भी है कल, लेकिन ये आने वाला कल है। लास्ट नाइट, लास्ट नाइट का मतलब है पिछली रात। डे बिफोर यस्टरडे, इसका मतलब होता है परसों, यानी कि बीता हुआ परसों। डे आफ्टर टुमारो, इसका मतलब होता है परसों, जो परसों आएगा, आने वाला परसों। फ्यू डेज अगो, इसका मतलब होता है कुछ दिन पहले। नियर, नियर का मतलब है पास। फार, फार का मतलब है दूर। पुल, पुल का मतलब है खींचना। पुश, पुश का मतलब होता है धकेलना।
प्रेस, प्रेस का मतलब होता है दबाना। ओपन, ओपन का मतलब होता है खोलना।
क्लोज, क्लोज का मतलब होता है बंद करना। स्टिल या फिर येट, इसका मतलब होता है फिर भी। पीपल, पीपल का मतलब होता है लोग। आस्क, आस्क मतलब कि पूछना। टेल, टेल का मतलब होता है कुछ बताना। से, से का मतलब है कहना। स्पीक, स्पीक का मतलब है बोलना। टॉक, टॉक का मतलब होता है बात करना।